नमस्कार, आप देख रहे हैं janbhawanatimes और मैं हूं आपके साथ पारिजात। हमारा ये विशेष कार्यक्रम है career. इस कार्यक्रम में हम आपको समाज के, जीवन के और व्यवसाय के अलग अलग career के बारे में बताते हैं। जिस दिशा में आपकी रुचि है आप उस दिशा में बढ़ सकते हैं, लेकिन उसकी क्या क्या रिक्वायरमेंट है, उसमें क्या क्या अलग अलग Options आपके पास अवेलेबल है, उसके लिए क्या पढ़ना पड़ेगा, इसके लिए हम विशेषज्ञों को बुलाते हैं ताकि वो आपके लिए अच्छा मार्गदर्शन कर सकें। हमारे साथ आज मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट के अधिवक्ता श्री आकाश काकड़े जी, और हम चाहेंगे कि वो मार्गदर्शन करें आज आपके लिए, हम लोगों को बताएं कि किस तरह इस फील्ड में, जो कि law से जुड़ी हुई फील्ड है, कानून की एक इंटेलेक्चुअल फील्ड है, समाज में सम्मानित एक व्यवसाय है ये, इसमें आगे कदम बढ़ाने के लिए कहाँ से शुरुआत करनी चाहिए और इसके क्या क्या इसमें विकल्प हैं career के, ये भी आप बताएं।
जी धन्यवाद परिजात जी मुझे बुलाने के लिए।
जी।
बेसिकली कैसे है कि पहले जब law का कॉन्सेप्ट इंडिया में आया तो 2 इयर्स law हुआ करता था, फिर वो 3 इयर्स law हुआ।
जी।
आप ग्रेजुएशन के बाद law विकल्प चुन के आप वकील बन सकते थे। आप किसी और फील्ड में ग्रेजुएशन करते थे और फिर आप वकील बनते थे। विथ पैसेज ऑफ टाइम लोगों को लगा कि नहीं, स्पेशलाइजेशन करके भी law का विकल्प लिया जा सकता है।
जी।
उस समय फिर 5 इयर्स law का इंट्रोडक्शन हुआ इंडिया में। तो आफ्टर 12th यानी 10th 12th यानी जहाँ यानी यहाँ दिल्ली में इंटर कहते हैं, तो इंटर के बाद आप यानी 5 इयर्स law चूज़ करके उसमें जाते थे।
अच्छा। जी।
अभी तो उस 5 इयर्स law में जाने के लिए भी आपको एक एंट्रेंस एग्ज़ाम देनी पड़ती है, आप क्रैक करते हैं और फिर आप प्राइवेट या गवर्नमेंट कॉलेज में उस हिसाब से आपके मेरिट लिस्ट के हिसाब से आप उसमें एडमिशन पाते हैं।
ओ, ठीक है।
और एक बार आप उसमें एडमिशन पा लेते हैं तो आपका 5 इयर्स law या 3 इयर्स law जो भी है वो आपका एक बार कंप्लीट हो जाता है। तो उसके बाद आपको यानी एक all India bar entrance exam होती है, वो क्लियर करनी होती है।
जी।
और उसके बाद आप जिस स्टेट में, जिस किसी राज्य में आप प्रैक्टिस करना चाहे, उस राज्य का आपको बार काउंसिल का एक रजिस्ट्रेशन लेना होता है and you are through to practice.
अरे वाह। क्या क्या और जैसे वकील है, जज है या काउंसलर है, law काउंसलर, क्या क्या इसमें अलग अलग विकल्प हो सकते हैं अगर किसी को सेलेक्ट करना हो तो?
मेरे हिसाब से अगर आप law ग्रेजुएशन करते हैं तो sky is the limit for you, even sky is not the limit for you.
अरे वाह। अरे वाह।
तो आप हर चीज़ में आपको law का यानी इंटरफेरेंस दिखेगा या इन्वॉल्वमेंट दिखेगा, क्योंकि आप जब भी कभी भी law के बारे में बात करें, यानी आप कोई भी चीज़ खरीदने जाते हो उसमें कुछ डिफेक्ट है तो वो डिफेक्ट क्योर करवाने के लिए भी आपको लीगली बाइंडिंग एग्रीमेंट होता है, कंज्यूमर प्रोटेक्शन होता है, बायर्स बीवेयर कैवेट एम्प्टर, तो ये चीज़ें उसमें होती हैं।
जी। अच्छा। अच्छा।
फिर आप गाड़ी खरीदने जाएँ उसके लिए भी होता है, आप ज़मीन खरीद रहे हैं उसमें भी law है, तो हर चीज़ के लिए law है। तो आपको यानी पुलिस स्टेट के लिए law के आपको काम आ जाएगा, आपको कुछ खरीदना है उसके लिए काम आ जाएगा, तो आपका कंपनीज़ की इसमें काम आएगा, कंपनी सेक्रेटरी, चार्टर्ड अकाउंटेंसी में law काम आएगा।
अच्छा, ये सब law से जुड़े हुए। हाँ जी जी जी
इन सब में आप कोई भी बड़ी कंपनीज लेंगे उसमें law काम आ जाएगा। फिर हर कंपनी का इन हाउस काउंसिल करके भी लॉयर काम में आ जाएगा।
जी।
इन सब के अलावा आप लीगल असिस्टेंस या लीगल एड के लिए भी आपको लॉयर काम में आ जाएगा। आप law बनाते हैं तो law डिपार्टमेंट में भी लॉयर्स काम में आते हैं।
अच्छा अच्छा, वाह, बहुत है, बहुत।
आप जज रहते हैं तो आपको जज के अंडर जो उनकी हेल्प करते हैं फाइल्स पढ़ने में, फाइल्स पे नोट्स बनाने में और बाकी चीज़ों में, तो उसके लिए भी law क्लर्क्स होते हैं, वो लॉयर वहाँ पे काम में आता है।
जी जी जी, जी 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 जी।
तो ऐसे यानी कई सारे क्षेत्र हैं, हर क्षेत्र में आपको law और लॉयर्स दिखेंगे।
हाँ आकाश जी, ये बताइए कि law के फील्ड में पहला कदम क्या उठाए, किस तरह से शुरुआत करें अगर कोई बनना चाहता अधिवक्ता या law की फील्ड में जाना चाहता है, उसमें अपना करियर बनाना चाहता है?
सबसे पहली और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ तो मैं इसमें ये कहूँगा कि उनके मन में सही में law के प्रति, पढ़ने के प्रति, समझ के प्रति जागरूकता हो और इच्छा हो।
जी जी जी, ठीक है
क्योंकि अगर आप law as a career choose कर रहे हैं, आप किसी भी क्षेत्र में law as a career choose कर रहे हैं, मतलब कॉरपोरेट, क्रिमिनल, पॉलिटिकल या सोशल, किसी भी फील्ड में आप law as a career choose कर रहे हैं, तो आप में ये जिज्ञासा होनी चाहिए कि आप उस पर पढ़ते रहे, आप अपडेटेड रहे, because this is a very dynamic field जो हर रोज़ हर दिन उसमें कुछ ना कुछ नया अपडेशन आएगा और वो आपको उसके प्रति जागरूक होना ज़रूरी है, वो आपको पता होना ज़रूरी है।
जी। अच्छा
Because आप as an officer of the court आपको कोर्ट को गाइड करना होता है, आपको कोर्ट को बताना होता है कि उस law पे क्या चीज़ आई है और क्या नहीं है। तो till the time you yourself know something, आप कुछ बता नहीं पाएंगे, तो you won't be able to assist the court, you won't be able to assist your client जिनको आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं।
ji ji ji, अच्छा
आप अधिवक्ता हैं तो you speak for him before the court,
अच्छा, okay, अच्छा अच्छा, you represent the person.
you represent that person. तो इस वजह से वो चीज़ बहुत ज़्यादा मायने रखती है।
हाँ, ओके, अच्छा अच्छा। तो कोर्सेज एडमिशन के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया 10वीं 12वीं या ग्रेजुएशन के बाद होगा या किस तरह से होगा, 12वीं करने के बाद होगा? मतलब ये आप ये बताएं कि जो बीए और एमए है law में, जैसे दूसरे कोर्सेज में बीए और एमए हर स्ट्रीम में है, उसके अलावा क्या कुछ अलग से एंट्रेंस एग्जाम वगैरह भी है?
ये बिल्कुल अच्छा सवाल है। इसमें कैसे है कि आप इंटर जैसे 12th standard है तो 12th standard के बाद भी आप law चूज़ कर सकते हैं, आप ग्रेजुएशन के बाद भी law चूज़ कर सकते हैं, आप पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद भी law चूज़ कर सकते हैं। इनिशियली ग्रेजुएशन के बाद ही law होता था, 2 साल का एक कोर्स हुआ करता था जब इंडिया में law लॉन्च हुआ था।
जी, अच्छा अच्छा अच्छा,
तो यानी जिस law कॉलेज से मैं पढ़ा हूँ वहाँ पे 2 साल का कोर्स भी हुआ करता था, फिर वो 3 साल का हुआ और अभी जो रिसेंट टाइम्स हैं उसकी वजह से वो 5 साल का भी यानी एग्जॉस्टिव लॉ कोर्स आया।
5 साल का।
तो जिसमें आपको ड्यूअल डिग्रीज होती हैं, कुछ में आपका ऑप्शनल होता है कि आप ड्यूअल डिग्रीज ना लें, BA LLB, BBA LLB, BSL LLB, social studies का या बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन का या आर्ट्स के साथ आप यानी ग्रेजुएशन करके भी law परसू कर देते तो आपको ड्यूअल डिग्री मिलती है।
ठीक है। अच्छा अच्छा। जी।
तो ये सारे Options हैं। अब इनके लिए आपको एंट्रेंस टेस्ट भी होती हैं आजकल, यानी आप किसी भी कॉलेज में लेने जाएँ तो आपका स्टेट का एक एंट्रेंस होता है, या अगर आप national law school, national law colleges या प्रेस्टिजियस यूनिवर्सिटीज़ में अगर आप परसू करना चाह रहे हैं law, तो उस समय क्या होता है कि आपको उस यूनिवर्सिटी का या नेशनल लेवल का या स्टेट लेवल का बार एंट्रेंस यानी आपको एग्जामिनेशन देना होता है, एंट्रेंस एग्जामिनेशन।
ठीक है। ठीक है।
वो एग्जामिनेशन आप क्लियर कर जाते हैं तो मेरिट लिस्ट के हिसाब से आपको आपके पसंदीदा कॉलेज में एडमिशन मिलती है।
ठीक है। तो लगभग 5 साल बाद में एक व्यक्ति वकील बन सकता है, 12th करने के बाद 5 साल कोर्स करके।
5 साल में वो वकील बन सकते हैं। उसके बाद उनको सिर्फ यानी दो और यानी छोटी स्टेप्स होती हैं, एक फॉर्मेलिटी स्टेप्स होती, एक फॉर्मेलिटी स्टेप होती है और एक होती है ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन।
जी। अच्छा।
तो आपको वो बार एग्जामिनेशन जो यानी ग्लोबली बहुत जगह बहुत पहले से थी, हमारे इंडिया में 2009 के बाद आई है।
अच्छा।
तो जो भी व्यक्ति 2009 के बाद law पास किए हैं उनको वो एग्ज़ाम मैंडेटरीली देनी पड़ती है। You once you crack that exam, यानी it's basically a revision of all the laws जो आपको 5 साल में पढ़ाए गए हैं, पूरे कानून हैं, उसी पे आपको सवाल पूछे जाते हैं, उसका सार है वो संक्षिप्त में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस एग्जाम होती है, आपको उसकी एग्ज़ाम पास करनी है and then you have to enroll with state bar council.
अच्छा। अच्छा, उसका ही सारा सार है उसका संक्षिप्त। बहुत अच्छा।
आप जिस किसी स्टेट बार में प्रैक्टिस करना चाहते हैं, जैसे दिल्ली में है तो दिल्ली बार काउंसिल है, महाराष्ट्र में तो Maharashtra and Goa bar council है, तो हर जगह का अलग बार काउंसिल है जहां आपको एनरोल कराना है and you can start practicing there.
इसमें क्या अलग अलग स्पेशलाइजेशन होते हैं अलग अलग पसंद के अनुसार, यानी कि अलग अलग विकल्प career के लिए?
इसके यानी sky is not the limit when you are doing law.
Great, क्या बात।
तो आप अगर law करते हैं तो आप सिर्फ वकील या वकालत करने के लिए वकील यानी लॉयर बने ऐसा ज़रूरी नहीं है। आप इन हाउस काउंसिल भी बन सकते हैं किसी कंपनी में, आप किसी मीडिया हाउस में ज्वाइन कर सकते हैं उनको लीगल टीम में असिस्ट करने के लिए, आप किसी कंपनी में इन हाउस काउंसिल करके ज्वाइन कर सकते हैं कि वो कंपनी में आप उनको मदद कर सके, कंपनी के लीगल ड्राफ्ट्स बना सकें।
अच्छा। ओहो। जी। अच्छा।
यानी आप नॉर्मल सी चीज़ें भी करने जाएँ तो उसमें law का कुछ ना कुछ रोल होता है। जैसे आप कोई टेक्नोलॉजी भी डेवलप करते हैं तो आपके लिए मर्यादित रहे, आपको उस टेक्नोलॉजी का बेनिफिट मिले, तो उसके लिए भी आपको इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स में आपको रजिस्टर करवाना पड़ता है।
राइट।
तो for that also you need a lawyer, because आपका वो चीज़ें ड्राफ्ट होनी चाहिए उस हिसाब से।
जी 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 जी। You need to know what law is.
आप मेट्रो रेल चला रहे हैं, मेट्रो रेल में भी आपको एक लीगल काउंसिल की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि उनके भी अलग अलग टाइप के दसों लोगों के साथ अग्रीमेंट्स होने हैं।
ओ। जी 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 जी।
तो आप सुई से लेकर तो एरोप्लेन तक कुछ भी खरीदें, आपको उसमें law का इन्वॉल्वमेंट रहेगा।
law की ज़रूरत है। हाँ।
गाड़ी के लिए, ज़मीनों के लिए, हर चीज़ के लिए law का इन्वॉल्वमेंट रहेगा। तो इन सारे क्षेत्रों में आप जिस क्षेत्र का सोच सकते हैं उस हर क्षेत्र के लिए आपको law का है। यानी आप ज़मीन, ज़मीन के नीचे पानी, पृथ्वी और ऊपर आसमान, हर जगह के लिए आपको law की रिक्वायरमेंट रहेगी।
ज़मीन के ऊपर आसमान।
हर जगह जिस किसी क्षेत्र का इस किसी भी क्षेत्र के साथ ताल्लुक है, उस ताल्लुक वाले क्षेत्र में आपको law और लॉयर की ज़रूरत रहेगी।
हाँ, जो law के लिए जो लोग उम्मीद करते हैं उनके लिए आपने बहुत प्रोत्साहन वाली बात कही। मैं ये कहूँगा कि ये बताएं जैसे तीनों क्षेत्र में law के लिए, जैसे सरकारी नौकरी, प्राइवेट नौकरी और अपना खुद का काम, तीनों ऑप्शन, तीनों विकल्प खुले हुए हैं।
बिल्कुल, तीनों विकल्प खुले रहेंगे। कैसे है कि बहुत लोगों का होता है कि उनके पास नहीं है, यानी केसेस आने का उनको संभावना नहीं लगती है। तो बहुत दिनों से ये यानी मांग चल रही है पूरे देश में, बार काउंसिल ऑफ इंडिया भी मांग रख रही है, कोर्ट ने भी बहुत बार बोला है कि आप कम से कम एक मिनिमम स्टाइपेंड दीजिए। जो नया वकील आता है उसको 5 साल खड़े होने के लिए समय लगता है, केसेस आने के लिए समय लगता है, क्योंकि कोई भी आदमी नए आदमी के पास जाके कुछ कराने को नहीं देखता है, थोड़ा डरता है, क्योंकि अल्टीमेटली कोर्ट से उसको कुछ मिलना है।
जी।
तो उसकी बौद्धिक क्षमता बहुत अच्छी भी होगी तभी भी वो किसी के तो भी साथ जूनियर करके ज्वाइन हो जाता है। ऐसे नहीं कि सबको आपको जूनियर करके ज्वाइन करना ही है, there is no law for it.
अच्छा अच्छा अच्छा।
यानी पहले हुआ करता था कि आपको किसी को जूनियर करके ज्वाइन करना था और उसी के बाद आप इन्हें law प्रैक्टिस कर सकते थे।
अब आप सीधे कर सकते हैं, कोर्स कर सकते हैं।
अब आप सीधे कर सकते हैं, पर आपको फिर स्टाइपेंड वगैरह नहीं रहता है, आपको केसेज आएंगी तभी पैसे मिलेंगे, because ultimately it's an occupation, it's a professional occupation.
अरे वाह! तो स्टाइपेंड आपको किसी कंपनी की ओर से मिलता है, कोर्ट की ओर से या गवर्नमेंट की ओर से?
आप जिस किसी को ज्वाइन करें, प्राइवेट एंटिटी को ज्वाइन करें, गवर्नमेंट को ज्वाइन करें, उनके तरफ से आपको स्टाइपेंड मिलेगा, तो आपको वो स्टाइपेंड पे आपका होता है, तो आपका ये प्राइवेट हो गया।
अच्छा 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 अच्छा, ठीक ठीक ठीक। जी।
गवर्नमेंट के लिए आपको उनकी एग्जाम्स देनी होती है, तो आप अपना जो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है वो सरेंडर करते हो और आप गवर्नमेंट को ज्वाइन कर लेते हैं as their in house counsel.
ठीक है जी।
मतलब as a corporate entity government आपको हायर कर लेती है और फिर आप उसमें अंदर ही अंदर आप गवर्नमेंट के लिए मदद करते हैं। इन्हें law ड्राफ्टिंग तक की मदद होती है जब आप इन्हें गवर्नमेंट के अंदर के वकील उस लेवल पे जाते हैं। तो आप कानून बनाने के लिए भी रफ ड्राफ्ट आपका जाता है, फिर मंत्री लोग उसे प्रेजेंट करते हैं, वो बिल होता है, बिल का एक्ट आता है और एक्ट फिर रेटिफाई होता है प्रेसिडेंट द्वारा और फिर वो एक्ट बनता है।
अच्छा। जी। law डिपार्टमेंट में आपने कहा। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। तो इसमें अलग-अलग कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स भी होते होंगे मेरे ख्याल से, वो भी कुछ अगर हो तो बताएं, जो कि उन जो नए उम्मीद करने वाले हैं law की फील्ड में अपने लिए career की बात सोच रहे हैं, उनके लिए ये पता चले कि उनके पास अलग-अलग स्पेशलाइजेशन वाले या कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम वाले कौन-कौन से विकल्प मौजूद हैं।
बहुत सारे हैं। आप स्पेशलाइजेशन, जैसे मैंने कहा sky is even not the limit for law, तो आप हर चीज़ में स्पेशलाइजेशन कर सकते हैं।
जी। जी।
आपको जिसमें चाहिए, आप एविएशन law में कर सकते हैं, शिपिंग law में कर सकते हैं, मर्केंटाइल law में कर सकते हैं, कमर्शियल law में कर सकते हैं, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी law में कर सकते हैं, लैंड लॉज में कर सकते हैं, सिविल law में कर सकते हैं, क्रिमिनल law में कर सकते हैं, पर्सनल law में कर सकते हैं।
ओहो!
आप बोलते जाइए, उतने सारे लॉज में आपका स्पेशलाइजेशन हो सकता है।
सबसे ज़्यादा डिमांड किसकी है?
देखिए, सबसे ज़्यादा आपको पुलिस वालों से डर लगता है जो हमको बचाने के लिए होते हैं, पर यानी एक कॉमन भावना है कि आपको पुलिस वालों से डर लगता है।
जी, डर लगता है एक आम आदमी को। जी, ये दुर्भाग्यपूर्ण है ये।
तो क्रिमिनल law ये दुर्भाग्यपूर्ण है, पर उनसे डर लगता है या उनसे बचने के लिए, या आप कुछ भी चीज़ होता है तो I will see you in the court बोलते हैं।
<laughs> जी।
तो आप सिविल और क्रिमिनल ये बेसिक डिस्प्यूट्स हैं जिसके लिए बहुत ज़्यादा यानी law के दरवाज़ा खटखटाते हैं और जिसकी वजह से पेंडेंसी भी बढ़ती है, because हर आदमी छोटा सा भी डिस्प्यूट हो तो बोलते हैं कि नहीं मैं कोर्ट से ही सेटल करवाऊंगा because I don't trust you.
ओ अच्छा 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 अच्छा,
तो वो देश का ट्रस्ट हमेशा से जुडिशरी पे रहा है, कोर्ट पे रहा है, और उस वजह से वो जुडिशरी के पास।
कोर्ट में रहा है। ये बहुत अच्छी बात है। एक उम्मीद हर आम आदमी की जिंदा है, कोर्ट है उसके पीछे उसकी मदद करने के लिए, कोई नहीं है तो सबका मालिक एक है, खुदा है। आज हिंदुस्तान में या किसी भी लोकतांत्रिक सिस्टम में एक बहुत बड़ा सपोर्ट है कोर्ट का।
बिल्कुल, तो इसी में कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स भी होते हैं। कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स कैसे है कि हर स्टेट की पब्लिक सर्विस कमीशन एक एग्ज़ाम कंडक्ट करती है जिसमें आप लोअर जुडिशरी के लिए और हायर जुडिशरी के लिए आप कम्पीट करके जज बन सकते हैं।
जी हाँ, ये बहुत महत्वपूर्ण आप बता रहे हैं जज बनने के, क्योंकि सभी बच्चों में जो नए नए आते हैं चाहते हैं कि हम जज बने।
बिल्कुल बिल्कुल, तो वो जज बन सकते हैं।
जी जी,
तो आप अगर law पूरा एक स्ट्रोक में पास कर जाते हैं, आपका कोई बैकलॉग नहीं है, तो आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। और
अच्छे मार्क्स आने जरूरी है, कुछ इस तरह का भी है?
एक मिनिमम मार्क्स परसेंटेज क्राइटेरिया होता है कि आप मिनिमम इतने परसेंटेज लेके 50-60%, वो एकदम बेसिक सा होता है, पर आप उतना अगर वन स्ट्रोक में पास कर रहे हैं तो आपको मिनिमम क्राइटेरिया जनरली मीट कर जाते हैं आप।
जी जी जी, ठीक है।
तो आप 50-60% जो है, यानी अलग अलग कैटेगरी के लिए, यानी ओपन, OBC, ST, ST, तो उनके लिए आपको वो बेसिक क्राइटेरिया मीट करें।
session जज बनने के लिए।
आप एक प्रिलिमिनरी एग्ज़ाम दें, उसके बाद मेंस एग्ज़ाम होती है, ये दोनों आप एग्ज़ाम क्लियर कर जाते हैं, आपका इंटरव्यू स्टेज आता है, इंटरव्यू आप क्रैक कर जाते हैं तो you become a जज, आपको ट्रेनिंग होती है और you get posted somewhere. तो ये लोअर जुडिशरी के लिए। हायर जुडिशरी में भी आपको एक मिनिमम 7 to 10 years की प्रैक्टिस लगती है, उसके बाद सेम प्रोसेस है and you become a जज which is senior division जज।
अच्छा अच्छा अच्छा, यूपीएससी के थ्रू भी कुछ law की फील्ड में एंट्री है, किसी तरह के ऑप्शन उपलब्ध है?
यूपीएससी के लिए प्रयास किया गया था बीच में, but the law was struck down.
ji ji
तो वो प्रयास अभी भी जारी है कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के लिए यूपीएससी के थ्रू एग्जाम्स कंडक्ट हो, पर अभी फ़िलहाल का जो है तो उसमें लोअर जुडिशरी से लोग जाते हैं या जिनकी बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो law में, तो उन लोगों को डायरेक्टली एलिवेट करके बेंच पे बिठा लेते हैं।
जी जी,
यानी कैसे बार एंड बेंच ये दो नाम होते हैं, तो bar is somewhere where advocates are there and bench is somewhere where the जजेस सिट।
जजेस आते हैं।
तो बार एंड बेंच, तो बार से बेंच पे बुलाने को एलिवेशन कहते हैं। तो एलिवेट करके जजेस बनाते हैं, तो डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट या डायरेक्टली हाई कोर्ट जज बन सकता है आदमी।
जी जी, उसका भी रिक्वायरमेंट कुछ एलिजिबिलिटी उसकी?
आपका मिनिमम 10 इयर्स ऑफ प्रैक्टिस होनी चाहिए।
ठीक है।
That needs to be a roaring practice with coverage of all laws. आपका लीगल अंडरस्टैंडिंग एक्यूमेन अच्छा होना चाहिए, आपका स्टैंडिंग अच्छा होना चाहिए, आपके मिनिमम रिपोर्टेबल जजमेंट्स होने चाहिए,
If you come up with flying colours or something like that, I mean ji
आपके अच्छे जजमेंट्स हैं, आपने इन्हें law में मदद की है, जजेस को आपने मदद की है, because आप अधिवक्ता हैं अल्टीमेटली, तो how well you assist the court in delivering justice,
ji, that's gonna be the eligibility,
that is the basic eligibility.
basic eligibility. Okay. एक वकील जो आपने कहा 5 साल के बाद में शुरू कर सकता है प्रैक्टिस, तो सीधे सेशन कोर्ट में कर सकता है, हाई कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट में उसकी एलिजिबिलिटी नहीं होती।
आप
कैसे हो सकती है हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के लिए?
पहले कैसे हुआ करता था कि आप डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट में भी प्रैक्टिस कर सकते थे, पर अभी जो समय आया है तो इसमें there are laws जो लाए गए हैं, रेगुलेशंस लाए गए हैं, विच रेगुलेशन प्रिस्क्राइब्स कि आपको मिनिमम 2 से 3 साल लोअर जुडिशरी में प्रैक्टिस करनी है, then 2-3 साल आपको हायर कोर्ट में प्रैक्टिस करनी है, and after 5 years you can then practice in the Supreme Court.
जी जी। अच्छा, उसमें भी क्या देखा जाएगा कि आपके सक्सेस का रेशो कितना है, या आप जा सकते हैं?
आपका प्रैक्टिस और एक्सपीरियंस काउंट करता है। सक्सेस का रेशो कैसे कि आप कोर्ट में जाते हैं तो ultimately pleading before the court, you pray before the court, तो आप pray कर सकते हैं कोर्ट को, जो जजमेंट आएगा वो तो जज का है, यानी हमारा उसमें कुछ नहीं, हमारा सिर्फ योगदान इतना ही है कि हम जज को असिस्ट करेंगे एक बेहतर जजमेंट देने में।
Okay, pleading, pray before the court, बहुत अच्छा। जी जी जी
तो being an officer of the court, तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम कोर्ट को असिस्ट करें। अब वो आप जीतते हैं या हारते हैं, that ultimately boils down to कि भैया आपके केस में कितना मेरिट था या आप कितना अच्छे से जज को कन्विंस कर पाएँ।
जी जी जी। तो law की फील्ड में करियर बनाने वालों के लिए सबसे इम्पोर्टेंट और सबसे ज़रूरी सवाल जो आज के लिए भी हमारा है, जो शायद आखिरी है इस हमारे इस करियर के इस प्रोग्राम में, एक अच्छा वकील बनने के लिए क्या होना चाहिए? कुछ आपके अंदर होना चाहिए, कुछ आपको सीखना चाहिए, दोनों चीज़ें क्या हो सकती है
कुछ इनहेरेंट ट्रेट्स है, कुछ आउटसाइड यानी स्किल्स हैं जो अक्वायर स्किल्स हैं, और कुछ इनहेरेंट ट्रेट्स हैं जो दोनों ज़रूरी हैं आपको अच्छा अधिवक्ता बनने के लिए।
एक्वायर्ड किए जा सकते हैं? जी
जैसे कि आपको पढ़ने की बहुत आदत होनी चाहिए। आप पढ़ने से बोर अगर हो जाते हैं, ऊब जाते हैं, तो शायद यानी law प्रैक्टिस आपके लिए एक अच्छा ज़रिया नहीं है।
जी
आप बाकी चीज़ों के लिए ट्राई कर सकते हैं जो law फील्ड से रिलेटेड हैं।
जी
पर अगर आपको पढ़ने की इच्छा है और आप अगर कोई भी चीज़ को समझ लेते हैं, आप क्रिटिकली कोई भी चीज़ को एनालाइज कर पाते हैं, आप इंटरप्रिटेशन प्रॉपर कर सकते हैं चीज़ों का, आप उसको law से कनेक्ट कर सकते हैं, तो ये चीज़ें पढ़ के ही आपको आएगी और एक्सपीरियंस के साथ ही आपकी डेवलप होगी।
जी
तो जब आपका ये डेवलप होते रहेगा सेंस, उसी के साथ आपकी सारी चीज़ें डेवलप होगी और आप अच्छे अधिवक्ता करके सामने आएंगे।
जी जी। एनालिटिकल एबिलिटी भी कैसे आप एनालाइज करें, कैसे कनेक्ट है, जैसे आपने कहा ये भी आपका इनहेरेंट होगा।
बिल्कुल बिल्कुल। जी जी जी। तो कुछ इनहेरेंट ट्रेट्स है इसमें, कुछ अक्वायर्ड स्किल्स हैं, वो दोनों का जब आपका मिलन रहेगा तो it's just a cocktail.
हाँ
तो वो अच्छे इंग्रेडिएंट्स के साथ बनेगी तो you love it, वो अच्छे इंग्रेडिएंट्स के साथ नहीं रहेगी तो you won't like it.
जी जी जी
तो इसी में यानी कैसे बेसिक चीज़ ये है कि if you love what you do, that won't be work for you.
Ji.
तो आप अगर वो करते जाएं और आपको बहुत पसंद है तो आप उसमें ग्रो करना ही है, आपको कोई नहीं रोक सकता।
ऑब्वियसली। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। If you love to do something you gonna be expert of that thing, particular thing, of course.
बिल्कुल बिल्कुल।
जी बिल्कुल सही बात है। और आपकी रुचि भी हो तो वो तो आपके लिए बहुत आसान और बहुत अच्छा एक विकल्प हो सकता है जो आप करना चाहते हैं। अंतिम सवाल जो बहुत महत्वपूर्ण है, जो बहुत सारे ऐसे बच्चों के लिए जो ऑलरेडी आ चुके हैं law की फील्ड में पढ़ाई कर रहे हैं, सारी law की जितनी धाराएं हैं जो असंख्य है हमारी नज़रिए से, क्या वो सारी जानना ज़रूरी है उसके लिए जब वो एक वकील बनकर के सामने आएगा?
सारी धाराएं उन्हें पढ़ाई जाती है law school में, क्योंकि आपको नहीं पता आपके पास किस तरीके का केस आएगा।
अच्छा जी
जैसे मेरे मेंटोर यानी जेठमलानी जी और देसाई जी, तो दोनों ने मुझे एक चीज़ यानी बहुत तरीके से समझाई है कि Akash, even if you try and specialize, आप किसी भी चीज़ में अगर स्पेशलाइजेशन करना चाहें, आप किसी क्लाइंट को नहीं बोल सकते हो कि मेरे पास इस तरीके का केस लेके मत आओ।
जी जी,
तो वो जब आपके पास किसी तरीके का केस लेते आए हैं, तो आपको उसका अगर बेसिक चीज़ भी अगर नहीं पता तो आप उनकी मदद नहीं कर पाएंगे।
हाँ, तो थोड़ी सी नहीं कर पाएंगे। हाँ
तो for helping everyone you must be aware yourself.
हाँ जी जी, कम से कम आपको पता होना चाहिए। आप बाद में पढ़ते रहे, जो आपने कहा पढ़ते रहने की आदत डली रहनी चाहिए, तो बाकी वो बार बार वो आपके सामने आती रहेंगे तो फिर आपको याद भी रहेंगे, क्योंकि याद रखना भी ज़रूरी है।
बिल्कुल।
और बीच बीच में ये जैसे कि आप एग्जाम्पल देते कि वो वाला जो वर्डिक्ट आया था वो जुड़ा हुआ, उसका सब हर वर्डिक्ट का एक नाम होता है, निर्मला वर्सेस स्टेट और इस तरह के नाम रखे जाते हैं, वो भी याद रखने बड़े ज़रूरी होते हैं।
जी जी जी।
और आप पढ़ने की आदत डालेंगे तो अक्सर आपके सामने आएंगे तो आपको याद भी रहेगा।
इसमें इन्हें भीमराव अंबेडकर जी का एक स्टेटमेंट मुझे याद आ रहा है, मराठी में है, वाचाल तर वाचाल, मतलब आप पढ़ेंगे तो ही बचेंगे।
जी। वाह, वाचाल द वाचा, क्या बात है, बहुत अच्छा। जब पढ़ेंगे तो आप बचेंगे नहीं, जीवन की सीख भी दी आप किसी और भी क्षेत्र में हैं तो भी याद रखिए, अगर आप पढ़ते हैं तो आप बचते हैं, क्योंकि बहुत कुछ ऐसी चीज़ें पता होती है जो आपका बचाव कर सकती है। हम बहुत धन्यवाद देंगे आकाश जी को, और उनने समय निकाला और इतनी महत्वपूर्ण बातें बताई career law की फील्ड में बनाने के लिए। हम उनको फिर बुलाएंगे law से जुड़े हुए किसी विशेष विषय पर उनका मार्गदर्शन लेने के लिए, उनकी जानकारियाँ लेने के लिए। बहुत धन्यवाद आकाश जी आपको।
धन्यवाद।